नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक पर खोज खबर कार्यक्रम। आज जब हम देश में देख रहे हैं कि गाय के नाम पर गौरक्षक किस तरह से हत्याएँ कर रहे हैं, किस तरह से सरेआम पब्लिक डोमेन में वीडियो डाल रहे हैं, हिंसा की बातें कर रहे हैं, पूरे देश को एक नफरत के मैदान में तब्दील करने की साजिश हो रही है, ठीक उसी समय मुझे लगता है कि भारतीय जनता पार्टी से एक सवाल पूछा जाना चाहिए, मोदी सरकार से एक सवाल पूछा जाना चाहिए कि आप एक राष्ट्र श्रेष्ठ राष्ट्र की बात करते हैं, क्या भारतीय जनता पार्टी दो तरह के नियम इसी देश में लागू करना चाहती है? आखिर क्या वजह है भारतीय जनता पार्टी जो पूरे देश में अपने तमाम संगठनों के साथ, जिसमें विश्व हिंदू परिषद, बजरंग दल और अनगिनत संगठन हैं, आतंक मचाती है गाय के नाम पर, वही पार्टी, उन्हीं की सरकार देश के कुछ हिस्सों में बोलती है कि नहीं, हम तो Beef खाते हैं। ये politics क्या है मोदी जी? जब मैं आपसे कह रही हूँ कि भारतीय जनता पार्टी डबल स्टैंडर्ड रखती है Beef पर, इसका प्रमाण खुद उनके नेता दे रहे हैं। आपको नक्शे में दिखाई दे रहे हैं तीन राज्य। हमने जानबूझ के सिर्फ तीन राज्य रखे क्योंकि यही तीन राज्य भाजपा की बदौलत इस समय खबर में है। सबसे पहले देखिए, ये है राजस्थान और हरियाणा, दूसरा है मेघालय, तीसरा है मेघालय। इन तीनों राज्यों की खासियत क्या है? सबसे पहले मेघालय की बात। मेघालय में चुनाव होने हैं और आप देखिए कि किस तरह से मेघालय में भारतीय जनता पार्टी खुलकर Beef के पक्ष में बैटिंग कर रही है। इस नक्शे में उत्तर भारत है और उस तरफ उत्तर पूर्व भारत है। उत्तर भारत में भारतीय जनता पार्टी और इसके तमाम संगठन जो आरएसएस से जुड़े हुए हैं, वह Beef के नाम पर लिंचिंग तक को जायज ठहराते हैं, यानी इंसान की हत्या गाय के नाम पर। ऐसी ही वारदात होती है राजस्थान में। राजस्थान से दो युवकों को ले जाया जाता है, हरियाणा में उनकी हत्या होती है, उनकी लाश जली हुई मिलती है। और यह काम जिन्होंने किया वे सब जिस तरह के उपद्रवी और गुंडे हैं, जिस तरह से हथियारों और हिंसा को प्रचारित प्रसारित करते हैं, उसे देखकर आपको और हमको डर लगता है कि हमने किस तरह से देश के नौजवान को हिंसक हत्यारा बना दिया है। और वहीं देखिए जो खबर आती है वह आती है मेघालय से। बहुत अहम राज्य है ये, और यहाँ के जितने राज्य हैं जो सेवन सिस्टर्स हैं, यहाँ पर भारतीय जनता पार्टी सत्ता में आने के लिए सरेआम कहती है कि हम Beef खाते हैं, यानी गौमांस खाते हैं, यह हमारा कल्चर है और हम भारतीय जनता पार्टी में हैं। यहाँ देखिए ये शख्स, यह शख्स मेघालय के भारतीय जनता पार्टी को कंधों पर लेकर चल रहे हैं। और यह जो स्टेटमेंट आपको दिखाई दे रहा है ये पहली बार नहीं है, ये इससे पहले भी ये बोल चुके हैं और इसे बोलते हुए इंटरव्यू में बाकायदा बैटिंग करते हैं कि भारतीय जनता पार्टी को Beef से कोई दिक्कत नहीं है। और अब आप देखिए इस शख्स को, इस फोटो में ये जो शख्स दिखाई दे रहे हैं, मोनू मानेसर, मोहित यादव नाम है इनका, हरियाणा के बाशिंदे हैं और इनकी फोटो माननीय मंत्री जी के साथ है। इन मंत्री जी के बारे में पूरी की पूरी कहानी अलग है कि किस तरह से इन्होंने नफरत फैलाने के लिए सरेआम देश के गद्दारों को गोली मारो का पूरा नारा दिया था। लेकिन यहाँ ये फोटो मैं आपको इसलिए दिखा रही हूँ क्योंकि यह जो शख्स है, यह शख्स इस पर आरोप लगा है कि इसने राजस्थान के दो भारतीय नागरिकों को अपनी पूरी टीम के साथ किडनैप किया और बाद में उनकी लाश, जली हुई लाश मिलती है हरियाणा में। जब हम बात करते हैं कि किस तरह से नफरत को स्टेट पावर यानी सरकारें बढ़ाती हैं, नौजवानों को हिंसा की ओर ढकेलती हैं, तब यह वीडियो देखना बहुत ज़रूरी हो जाता है। यह वीडियो मैंने और आपने नहीं बनाया, इसी शख्स ने बनाया है। और यह शख्स हथियारों के साथ ऐसे अनगिनत वीडियो इसके प्रोफाइल पर रहे हैं जो बताते हैं कि किस तरह से अश्लील अभद्र भाषा का प्रयोग करते हैं, किस तरह से इस तरह की घटना को अंजाम देते हैं। यह वही घटना है जहां राजस्थान के दो नौजवानों को जलाकर मार डाला गया। इसके जो अनगिनत वीडियो और स्टोरीज आई हैं हमारे सामने, वो दिल दहलाने वाली हैं। वह बताती हैं कि किस तरह से हरियाणा में हरियाणा की सरकार और वहां की पुलिस इस तरह के गुंडों, हत्यारों को पल्लवित पुष्पित करती है, बचाती है। इसे लेकर अनगिनत कहानियां हैं, लेकिन आज अपनी इस रिपोर्ट में हम आपसे सीधा-सीधा सवाल पूछ रहे हैं और आपके जरिए सरकार से पूछ रहे हैं कि आखिर क्या वजह है कि इस तरह के उपद्रवी गाय के नाम पर हिंसा करते हैं और वहीं मेघालय सहित पूरे इलाके में आपकी खुद की पार्टी खुलेआम कहती है कि Beef खाते हैं और भाजपा को Beef से कोई दिक्कत नहीं। गोवा में भी उन्होंने यही कहा था। यह क्या politics है, मोदी जी क्लियर करिए। मैं यहाँ आपसे यह बात, यह रिक्वेस्ट, यह दरख्वास्त इसलिए कर रही हूँ क्योंकि इस देश में हम सबने देखा है कि ये तमाम लोग बलात्कारियों के पक्ष में रैली निकालते हैं, हत्यारों के पक्ष में रैली निकालते हैं। और देखिए ऐसा ही कुछ यहाँ पर होता है। यह वीडियो देखिए, यहाँ पर विश्व हिंदू परिषद, बजरंग दल, गुरुग्राम सरेआम रैली निकाल रहा है। इन हत्यारों जिनके ऊपर हत्या का आरोप लगा है, जिन पर हिंसा का आरोप लगा है, उनके पक्ष में लगा रहा है और नारे लग रहे हैं कि हम तुम्हारे साथ हैं। ये कौन लोग हैं जो देश के खिलाफ हैं और इन आरोपियों के पक्ष में हैं? शायद आज ये अपने बैनर के साथ खुलेआम चुनौती दे रहे हैं देश के संविधान को, कानून को। जब हम बात करते हैं कि भारतीय जनता पार्टी, उसके नेता डबल स्टैंडर्ड रखते हैं, तो ये फोटो भी ध्यान से देखिए। यह फोटो मोदी जी के मंत्रिमंडल में खास जगह रखने वाली स्मृति ईरानी जी की है, उनकी बेटी की शादी की है फोटो ये। इसमें आपको दिखाई दे रहे हैं शाहरुख खान। और हम सब देख चुके हैं, देश और दुनिया देख चुकी है कि किस तरह से शाहरुख खान की फिल्म पठान का बायकॉट करने का आह्वान भारतीय जनता पार्टी उनके सांसदों ने दिया था, संसद के परिसर में दिया था। और देखिए, एक तरफ वह, हमें भूलना नहीं चाहिए ये तस्वीर, यह तस्वीर है मध्य प्रदेश के गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा जी की। प्रज्ञा ठाकुर ने भी इसी तरह का बयान दिया था और उसका वजह, उसका परिणाम हमें दिखाई दिया था कि पठान फिल्म के आसपास जो रिलीज हुई थी, किस तरह से उनके पोस्टर फाड़े गए थे, किस तरह से हमलावर यह पूरी की पूरी ब्रिगेड थी। लेकिन देखिए, ये लोग भूल जाते हैं कि यही शख्स, उन्हीं के नेता, जब अपना मतलब आता है, अपनी निजी जिंदगी आती है, तब वहाँ वो नफरत नहीं फैलाते। लेकिन मिसाल जो हमने पहले दी कि किस तरह से युवकों को हिंसा पर उकसाते हैं, किस तरह से उन्हें नफरती ब्रिगेड में तब्दील करते हैं, किस तरह से उन तक हथियार पहुंचाते हैं, और सारा का सारा काम पुलिस और सत्ता के संरक्षण में होता है। यह सब जब चल रहा है, ठीक उसी समय हमें दिखाई दे रहा है कि देश में जो लोकतांत्रिक माहौल है उसके साथ किस कदर सत्ता, सत्ता की संस्थाएँ खिलवाड़ कर रही हैं। इसमें जो सबसे मारक तस्वीर आती है वह आती है इसी हरियाणा से। हरियाणा में ये सरकारी कर्मचारी हैं। ये तमाम वे लोग हैं जो ओल्ड पेंशन स्कीम दोबारा लागू करने के लिए बात कर रहे हैं, मांग कर रहे हैं। जिस समय यह सब कुछ चल रहा है, नफरत फैलाई जा रही है, उसी समय देखिए कि देश में किस तरह से हमलावर है देश के नागरिकों पर उनकी सरकार। ये जो वीडियो आपको दिखाई दे रहा है ये उसी हरियाणा का है जहां पर हमने देखा कि किस तरह से नफरत का कारोबार फैलाया जाता है, सरकार और पुलिस उसके पक्ष में खड़ी होती है। उसी हरियाणा में जब वहां के नागरिक, वहां के कर्मचारी सरकार से मांगने निकलते हैं कि हमें ओल्ड पेंशन स्कीम चाहिए, तब देखिए किस कदर हिंसा पर उतरता है, किस तरह से लाठीचार्ज होता है, किस तरह से पानी फेंका जाता है और कहा जाता है कि सरकार से नागरिक अपनी अधिकारों की मांग नहीं रख सकते। यह देखते हुए मुझे याद आ रहा था कि किस तरह से उत्तराखंड में छात्रों के ऊपर भी बर्बर लाठीचार्ज किया गया था, वहां की सड़कें खून से रंग गई थीं क्योंकि छात्र अपनी चुनी हुई सरकार से मांग कर रहे थे कि उन्हें रोजगार चाहिए। ये जो सारा परिदृश्य है यह बहुत कुछ कह रहा है, हमसे आपसे जागने की अपील तो कम से कम कर ही रहा है। किस तरह से सरकार हिंसा पर उतारू होती है, किस तरह से सरकार विपक्षी दलों पर नफरत का एजेंडा चलाती है, बदले का एजेंडा चलाती है, इसकी मिसाल मिल रही है छत्तीसगढ़ से। छत्तीसगढ़ में जिस तरह से वहां की सरकार को निशाने पे लिया गया, ED रेड पड़ा और सारा का सारा विपक्ष एक स्वर में कह रहा है कि यह बदले की कार्रवाई है और शायद उसे ऐसा कहने का आधार खुद मोदी सरकार ने दिया, क्योंकि हम सब ने देखा है कि तमाम जगहों पे जहां विपक्ष की सरकारें चल रही हैं वहां पर ED हो, सीबीआई हो, अनगिनत एजेंसियां हो, वह किस तरह से छापे मार रही हैं और विपक्ष और लोकतंत्र को कुंद करने की कोशिश कर रही हैं। दोस्तों, जिस समय लोकतंत्र पर इतने तीखे और सीधे-सीधे हमले हो रहे हैं, उस समय एक आस भी जग रही है और आस जग रही है कि तमाम दल जो लोकतंत्र को बचाना चाहते हैं, जो देश को बचाना चाहते हैं और जो चाहते हैं कि लोकतांत्रिक स्पेस हमारी आपकी ज़िंदगी में बचा रहे, वे एक साथ आ रहे हैं। इसकी एक छोटी सी आशा की किरण दिखाई दी बिहार से, बिहार की राजधानी पटना से। हम सब जानते हैं कि पटना, बिहार, बिहार की जो पूरी राजनीति है उसने 2014 से जो मोदी जी का अश्वमेध यज्ञ चल रहा है कि किसी भी सरकार को जब भी वे चाहें गिरा सकते हैं, सरकार बदल सकते हैं, इस पर एक विराम लगाया बिहार ने। बिहार में नीतीश भाजपा के पास गए और फिर वापस आए और इस तरह से जो राजनीति वहां चल रही है उसमें भाकपा माले ने जो अपनी 11वीं कांग्रेस की, उसमें आशा की किरण यह दिखाई दी कि तमाम दल एक साथ आए, एक मंच पर आए और उन्होंने ऐलान किया कि मोदी जी का जो मॉडल है, जो गुजरात का मॉडल है, उसके बरक्स एक बिहार का भी मॉडल है। अब आप देखिए जिस तरह से यहाँ पर जो रैली हुई और उसके बाद कांग्रेस के दौरान जिस तरह से गठबंधन के लिए तमाम दलों को न्योता दिया गया, उसमें बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार साथ आए, तेजस्वी भी बोले और नीतीश कुमार ने साफ-साफ शब्दों में कहा कि अगर सारे दल साथ आएंगे तो भारतीय जनता पार्टी, मोदी सरकार और उनका पूरा प्रचार अभियान जितनी भी कोशिश कर ले, 2024 में उनका आंकड़ा 100 से कम हो सकता है।
को अगर मान लीजिएगा तो इस सौ के नीचे जाएंगे, जान लीजिए। अब मेरा बतवा नहीं मानिएगा तो क्या होगा आप जानिए, आप लोग जानिए, हमको क्या। बाकी सबका तो हम यही कहते हैं कि जल्दी से जल्दी फैसला करिए। हम जो जाके विभिन्न पार्टियों को भी हमने कहा कि भाई अलग अलग मत, तो उन लोग भी बात किया तो कुछ बातें नहीं हुई है। अब तो सब फिर बात करना चाह रहे हैं, तो कृपा करके कहेंगे कि कोई अगर आप लोग इस बार ये सोच लीजिएगा पूरे देश के हित में, तो आपको भी फायदा होगा और देश को भी फायदा होगा।
हो सकता है यह महज एक कयास हो, हो सकता है यह संभव ना हो, लेकिन कम से कम इस दिशा में जो कदम बढ़ा है उसकी तस्दीक यानी उसे रिकॉग्नाइज करना बहुत ज़रूरी है। और शायद बिहार की धरती से ये जो कदम बढ़ा है, जिस तरह से भाकपा माले ने अपने कन्वेंशन में यह अपील की है कि लोग आएं, देखें और सुनें, शायद वह दूर तक पहुंचेगी, क्योंकि हम सब जानते हैं कि देश के लोकतंत्र को जिस तरह से घेर लिया गया है, जिस तरह से हमला हो रहा है, वह हमारे और आपके दोनों के लिए खतरनाक है। शुक्रिया।